नमस्कार बच्चों। बच्चों आज इस वीडियो में हम सिक्स क्लास Geography का एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है आवर कंट्री INDIA, हमारा देश भारत। आप जानते हैं कि INDIA वर्ल्ड में एरिया वाइज सेवेंथ और population wise second largest country है। इस चैप्टर में हम इसको ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, कितना इसका एक्सपांस है, कितना एक्सपेंशन है, north to south, east to west, plus कौन-कौन से इसके ज्योग्राफिकल रीजन्स हैं। फॉर एग्जाम्पल नॉर्थ में हमारे माउंटेन्स हैं, उसके बाद यहाँ पर गंगा का पूरा ये प्लेन है, डेक्कन प्लेटू है, थार डेजर्ट भी है, ये हमारा पूरा कोस्टल एरिया है, और उसके बाद अंडमान निकोबार एंड लक्षद्वीप, ये हमारे पास आइलैंड्स भी है। मतलब INDIA को अगर देखा जाए तो काफ़ी ये डाइवर्स है, ज्योग्राफिकली डाइवर्सिटी है, प्लेन भी है, माउंटेन्स भी है, प्लेटू भी है, और आपके सी भी है, समुद्र भी है, पेनिनसुलर रीजन है क्योंकि तीन तरफ से सी से ये, अ, घिरा हुआ है, समुद्र से घिरा हुआ है। तो इसी के बारे में और डिटेल में चैप्टर में पढ़ेंगे। शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले कोई भी बच्चा अगर न्यू हो चैनल पर, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Okay, let's begin. Chapter 7, our country INDIA. INDIA is a country of vast geographical expanse. Bharat जो देश है वो उसका एक्सपेंशन काफ़ी वास्ट है, काफ़ी फैला हुआ है। In the north it is bounded by the lofty Himalayas. North की अगर हम बात करें, देखिए ये INDIA है और मैप में मैंने आपको बताया था हमेशा इधर ईस्ट डायरेक्शन होती है, ये आपकी वेस्ट है, ऊपर नॉर्थ और नीचे साउथ डायरेक्शन होती है। तो अगर हम नॉर्थ की बात करें, यहाँ पर हिमालयाज हैं ऊपर, काफ़ी लॉफ्टी, ऊंचे, higher. The Arabian Sea in the west, west में इस तरफ अरेबियन सी है, ये आपको दिखाई भी दे रहा होगा, थोड़ा जूम कर देते हैं, ये देखिए वेस्ट साइड में अरेबियन सी है। Bay of Bengal in the east, east में बे ऑफ बंगाल है, ये बंगाल की खाड़ी जिसको आप कहते हैं। और साउथ की अगर हम बात करें तो इंडियन ओशन है, नीचे की तरफ इंडियन ओशन है, क्योंकि INDIA जो है वो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, इधर यानी कि ईस्ट, वेस्ट और साउथ, तो इसको हम पेनिनसुलर रीजन बोलते हैं। पेनिनसुला, पेनिनसुला एक ऐसे रीजन को कहा जाता है इसमें तीन तरफ पानी और चारों तरफ पानी हो तो उसे क्या कहते हैं, उसे हम बोलते हैं आइलैंड। ओके, तो ये पेनिनसुलर रीजन है जिसमें तीन तरफ पानी है और ऊपर की तरफ अगर हम नॉर्थ में देखें तो बहुत वास्ट लॉफ्टी हिमालयाज हैं। Okay, INDIA has an area of about, INDIA का जो एरिया है वो लगभग 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स हैं, यानी कि thirty, thirty two crore eighty thousand लगभग इतने स्क्वायर किलोमीटर, इतने किलोमीटर स्क्वायर इसका टोटल एरिया है। The north to south extend from Kashmir to Kanyakumari. North to south अगर हम एक्सपेंशन देखें इसका, यहाँ से कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक नीचे जो साउथ मोस्ट पॉइंट है, कितनी लेंथ है ये, यहाँ तक का एक्सटेंशन लगभग 3200 किलोमीटर्स है। और अगर हम ईस्ट टू वेस्ट देखें, यानी कि अरुणाचल प्रदेश से कच्छ, यहाँ से कच्छ गुजरात में है, यहाँ तक, यहाँ तक का एक्सपेंशन कितना है, ये है 2900 किलोमीटर्स। मतलब ऐसे ज़्यादा है, ऐसे थोड़ा सा ये कम है, नॉर्थ टू साउथ ज़्यादा है, ईस्ट टू वेस्ट कम है। The lofty mountains, the great Indian desert, the northern plains, the uneven plateau surface and the coast and the island present a diversity of landforms. India में जैसे मैंने कहा लैंडफॉर्म्स बहुत ही ज़्यादा डाइवर्स है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर ऊंचे ऊंचे पहाड़ भी है, नॉर्दर्न हिमालय को अगर आप देखें, ग्रेट इंडियन डेजर्ट, डेजर्ट भी है, थार डेजर्ट राजस्थान में, नॉर्दर्न प्लेन ये पूरा प्लेन एरिया भी है, गंगा का जो प्लेन है, अनइवन प्लेटू भी है, डेक्कन प्लेटू ये रहा, and the coast, coastal area भी है, ये पूरा कोस्टल एरिया है, इसको हम ईस्ट कोस्ट और इसको हम वेस्ट कोस्ट बोलते हैं, और आइलैंड्स भी है अंडमान निकोबार एंड लक्षद्वीप। मतलब हमारे पास बहुत सारे लैंडफॉर्म्स हैं। There is a great variety in the climate, इसलिए क्लाइमेट में, वेजिटेशन में, wild life as well as in the language and culture. Culture में, लैंग्वेज में कि कहाँ पर क्या चीज़ें, कौन सी फसल उगती है, क्लाइमेट कैसा है, कहीं पर बहुत ज़्यादा ठंड रहती है, कहीं गर्मी रहती है, कहीं हमेशा बारिश होती रहती है, मतलब बहुत वेराइटी है INDIA में। इन दिस डाइवर्सिटी, इस डाइवर्सिटी में we find unity that is reflected in traditions. इतनी डाइवर्सिटी के बाद भी हमें कहीं ना कहीं एकता है, यूनिटी है that bind us as one nation, जो हमें एक नेशन में, एक देश के रूप में बांधे हुए हैं। India has a population of more than 120 crore since the year 2011। Last जो हमारी जनगणना हुई थी, सेंसस जो हुआ था 2011 में, उस टाइम हमारी पॉपुलेशन 120 करोड़ से ज़्यादा है, तब से अब 2021 में होगा। आप जानते हैं सेंसस हर 10 साल के बाद होता है, तो तब पता लगेगा कि अभी कितना है। It is the second most populous country of the world after China, और चाइना के बाद ये दूसरी सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाली कंट्री है। ओके, now locational setting, कि ये अर्थ के ऊपर कहाँ पर लोकेटेड है। India is located in the northern hemisphere. देखिए ये वर्ल्ड का मैप है और इसमें हम अगर बात करें इक्वेटर की, तो इक्वेटर यहाँ इंडोनेशिया से बीच से ऐसे होके जाती है, तो ऊपर की तरफ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर हमारा होता है, नीचे साउदर्न हेमिस्फीयर, तो INDIA यहाँ पर है, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, ऊपर की तरफ है। और एक लाइन और है जो बिल्कुल INDIA के बीच से जाती है, वो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। आप जानते हैं ये ज़ीरो डिग्री पे होती है आपकी equator, twenty three and half degree north, north की साइड, ऊपर की साइड ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर INDIA के बिल्कुल बीच से जाती है। किन स्टेट से पास होती है वो भी अभी हम डिस्कस करेंगे। ये वर्ल्ड के मैप में मैंने आपको दिखा दिया है। चलिए आगे आते हैं।
The Tropic of Cancer passes almost half way through the country. और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो कि 23 and half degree north है, वो बिल्कुल INDIA के बीच से जाती है। From south to north main lands of India extend between 8 degree north and 37 degree 6 minutes north latitudes. Okay, इसके लिए आपको बुक में जो पिक्चर दी हुई है ये दिखाते हैं। देखिए INDIA का जो लोकेशन है, अगर हम बात करें नॉर्थ टू साउथ, तो यहाँ पे 8 डिग्री 4 मिनट्स नॉर्थ, ये जो है यहाँ से शुरू होता है। 8 डिग्री 4 मिनट्स नॉर्थ से INDIA स्टार्ट होगा। मतलब अगर हम नीचे से बात करें, क्योंकि इक्वेटर नीचे से जा रही है, नीचे से ऊपर चलेंगे हम नॉर्थ की तरफ। अ, 0 डिग्री पे आपकी ये 4 डिग्री है, 0 डिग्री पे नीचे आपकी इक्वेटर होगी, 1 degree, 2 degree, 3 degree, 4, 5, 6। जैसे ही 8 डिग्री, अ, 4 मिनट्स नॉर्थ पे आएंगे तो वहाँ से INDIA स्टार्ट होगा। और ये कहाँ तक है, ऊपर ऊपर है ये 37 एंड 6, ये देखिए 32 है यहाँ, जो इसका टॉप मोस्ट पॉइंट है वो है 37 डिग्री 6 मिनट्स नॉर्थ। ओके, तो एक्सटेंशन या एक्सटेंशन जो है लैटिट्यूड का यहाँ से यहाँ तक, ये आपको समझ में आ गया होगा। ये है हमारा 8 4 से 37 6 मिनट्स तक। Okay, from, okay this we have done. From west to east, अगर हम वेस्ट से ईस्ट की बात करें, India extend between 68 degree 7 minutes east and 97 degree 25, uh, minutes east longitudes. अगर लॉन्गिट्यूड्स में बात करें यहाँ से, क्योंकि, uh, ग्रीनविच आपकी इधर है, 1 2 3 4 हम ऐसे जाएंगे, तो वेस्ट में कितना है ये, यहाँ पर है आपके 68 डिग्री 7 मिनट्स ईस्ट से लेकर, और ये जो पॉइंट है ये कितना है, 97 डिग्री 25 मिनट्स ईस्ट। ओके, तो ये टोटल इसका एक्सपेंशन है। लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड में अगर हम बात करें, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड आपको स्टार्टिंग में समझा दिए गए हैं, तो इसके बीच में INDIA लाई करता है। आपके वर्ल्ड में अगर आपको ढूंढना है INDIA को, तो if we divide the world into eastern and western hemisphere, अगर हम INDIA में ईस्टर्न वेस्टर्न हेमिस्फीयर में डिवाइड करें तो कौन से हेमिस्फीयर में INDIA आएगा, ईस्टर्न में ऑब्वियसली, तभी यहाँ पर ईस्टर्न लिखा हुआ है ना, ईस्टर्न में। Due to great longitudinal extent of about 29 degree, क्योंकि इसका लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट काफ़ी ज़्यादा है, 29 डिग्री का है, there could be a wide difference in local time of place located at two extreme point of India. ये हम पहले भी बात कर चुके हैं कि काफ़ी डिफरेंट जो है टाइम रहता है अगर हम बात करते हैं गुजरात की और अरुणाचल प्रदेश की। As such the difference between, uh, difference between these two points would be of about 2 hours, लगभग 2 घंटे का डिफरेंस यहाँ पर रह जाता है। मतलब जब यहाँ पर सूरज निकल जाएगा अरुणाचल प्रदेश में, उसके 2 घंटे बाद गुजरात में सनराइज होता है। पहले सन इधर राइज होता है, ये तो आप जानते ही हैं। Okay, the local time, India का जो लोकल टाइम है वो कहाँ से लिया गया है?
Okay, the local time changes by four minutes for every one degree of longitude, ये भी आप प्रीवियस उसमें पढ़ चुके हैं। एक लॉन्गिट्यूड पे uh, अगर आप एक डिग्री पे जाते हैं तो चार मिनट का डिफरेंस होता है, क्योंकि ट्वेंटी नाइन डिग्री का एक्सटेंशन है, तो ट्वेंटी नाइन इंटू फोर लगभग four nine ज़ार thirty six, four to ज़ार eight, nine ten eleven, one hundred and sixteen, यानी कि एक सौ बीस मिनट आप लगा लीजिए, दो घंटे का डिफरेंस रहता है। Sunrise is about two hours earlier in east than in west. You have already read earlier why the local time of longitude 82 degree 30 minutes east has been taken as Indian Standard Time. This meridian of longitude is also termed as standard meridian of India. India का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो लिया गया है साढ़े बत्तीस डिग्री ईस्ट से, सॉरी साढ़े बयासी, eighty two degree thirty minutes, जो कि इलाहाबाद के नैनी से पास होता है। यहाँ से स्टैंडर्ड टाइम लिया गया। यहाँ पर जो टाइम है वो इधर इधर सबको मानना होता है। हालांकि पहले ऐसा कहा जा रहा था क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम डिफरेंस है तो दो स्टैंडर्ड टाइम रख लेने चाहिए, इधर के लिए अलग उधर के लिए अलग। लेकिन हमने देखा कि यूनिटी लाने के लिए पूरे देश में एक ही स्टैंडर्ड टाइम रखा गया है, और वो कहाँ से लिया गया है, 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट से। ओके, अब कुछ इनके बारे में भी देख लेते हैं। Do you know large countries which stretch extensively, कुछ कंट्रीज़ है जिनका स्ट्रेच बहुत ज़्यादा बड़ी कंट्रीज़ हैं जो कि जिनका ईस्ट टू वेस्ट एक्सटेंशन बहुत ज़्यादा होता है, उनमें एक सिंगल स्टैंडर्ड टाइम काम नहीं करता पूरी कंट्री में। The USA and Canada have six, seven and six standard zones respectively. Okay, USA दिखा देते हैं, कनाडा यूएसए बोथ। ये देखिए, ये है यूनाइटेड स्टेट्स। इंडिया को देखिए आप, अभी इतना है, यहीं पर दो घंटे का डिफरेंस है। यूनाइटेड स्टेट का एक्सटेंशन इतना है, इसमें लगभग सिक्स टू सेवन आवर्स का डिफरेंस होगा। यहाँ जब सूरज निकलेगा उसके छः सात घंटे बाद यहाँ निकलेगा। तो आप सोच सकते हैं कि अगर एक ही स्टैंडर्ड टाइम रखे तो यहाँ पे भी तब सात बजे होंगे सूरज निकल जाएगा, यहाँ पे सूरज निकलेगा दोपहर के दो बजे, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। इसलिए इस पूरी कंट्री को सेवन स्टैंडर्ड टाइम्स में डिवाइड किया गया है। एंड कनाडा, ये कनाडा है, इसका भी एक्सटेंशन काफ़ी ज़्यादा है, इधर से इधर आप देखिए पूरा ही कनाडा है ये, तो इसको सिक्स स्टैंडर्ड टाइम्स में डिवाइड किया गया है। और एक कंट्री के बारे में हमने और देखा था, do you remember how many time zones are there in Russia? Russia का एक्सटेंशन अगर आप देखें पूरे ये जो है आपका एशिया, इससे भी आगे यहाँ तक है, और यूरोप में भी यहाँ तक ये गया हुआ है, ये पूरा रशिया है। तो इतनी बड़ी कंट्री में एक टाइम तो रखना इम्पॉसिबल है, that is why इसको इलेवन टाइम स्टैंडर्ड जोन में डिवाइड किया गया है। इसका आंसर होगा इलेवन। ओके, चलिए next is India's neighbour, Bharat के पड़ोसी। There are seven countries that share land boundaries with India. सात देश है जिनके साथ इंडिया लैंड बाउंड्रीज शेयर करता है। उनके नाम कौन-कौन से हैं ये देखिए। सबसे पहले अफगानिस्तान, ऊपर देखिए यहाँ पर थोड़ी सी बाउंड्री इंडिया की ये जम्मू एंड कश्मीर में यहाँ पर मिल रही है। तो नंबर वन अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ये तो आप जानते हैं कितनी बड़ी बाउंड्री है जो हम शेयर करते हैं उसके साथ। नेक्स्ट is China, ये पूरी बाउंड्री चाइना के साथ है।
थर्ड नंबर पर है चाइना, फोर्थ नेपाल, ये बाउंड्री INDIA की नेपाल के साथ है, फिफ्थ नंबर पर भूटान, देन बांग्लादेश सिक्स्थ और सेवन्थ है म्यांमार, जिसका पुराना नाम बर्मा भी है। ओके, तो ये सात कंट्रीज़ हैं, इनके साथ INDIA लैंड बाउंड्री शेयर करता है और दो कंट्रीज़ ऐसी है जिनके साथ INDIA अपनी मैरीटाइम बाउंड्री शेयर करता है, जैसे कि ये है श्रीलंका एंड मालदीव्स। ये देखिए, ये मालदीव्स हैं और ये श्रीलंका है, तो पाक स्ट्रेट है बीच में। तो ये, ये दो और हमारे अगर नेबरिंग आपको कंट्रीज़ के नाम पूछे जाएंगे तो eighth Maldives and ninth Sri Lanka. Okay, ये हमारा पॉलिटिकल मैप है, सभी स्टेट्स आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। INDIA के जितने भी स्टेट्स हैं, अब आप सिक्स क्लास में हैं, सभी की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए और कैपिटल आपको पता होनी चाहिए। INDIA में फ़िलहाल 28 स्टेट्स एंड 8 यूनियन टेरिटरीज है। चलिए इसको देख लेना एक बार। Of the countries from figure, okay, how many of these countries do not access to any ocean और सी। इनमें से जो कंट्रीज आपको यहाँ पर दिखाई गई है, कौन-कौन सी ऐसी कंट्रीज है जिनका ओशन या सी से कोई एक्सेस नहीं है, लैंड ही लैंड है चारों तरफ। भूटान, देखिए ऊपर चाइना है, इधर, अ, ये पूरा INDIA का पार्ट है, तो इस, इसके किसी भी तरफ सी ओशन नहीं है। नेपाल के भी नहीं है, पाकिस्तान में नीचे आपको अरेबियन सी मिलेगा, अफगानिस्तान में भी नहीं है। Okay, next is across the sea to south lie our island neighbours Sri Lanka and Maldives. हमारे दो आइलैंड नेबरिंग कंट्रीज हैं। Sri Lanka is separated from INDIA by Palk Strait, और श्रीलंका INDIA के बीच में पाक स्ट्रेट है। Political and administrative divisions. INDIA is a vast country. For administrative purpose, administrative purpose के लिए the country is divided into 29 states and 9 union territories. इसमें थोड़ा सा आपको करेक्शन करना पड़ेगा क्योंकि ये बुक शायद पहले प्रिंट हुई हो। ये 28 स्टेट्स हैं अभी INDIA में और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। Delhi is national capital, Delhi हमारी नेशनल कैपिटल है। The state have been formed mainly on the basis of language. और ये आप हिस्ट्री में पढ़ेंगे कि जो स्टेट्स का डिवीजन पहले किया गया था वो लैंग्वेज के बेस पर, बेस पर किया गया था। जैसे कि जहाँ के लोग मराठी बोलते हैं उनको महाराष्ट्र स्टेट दे दिया गया, तेलुगु बोलते हैं तो तमिलनाडु, है ना। तो इस तरीके से डिवीजन मेन जो हुए थे सबसे पहले वो लैंग्वेज के बेसिस पर हुए, तो उसके बाद फर्दर डिवीजन होते गए, कुछ मर्ज हुए। तो, अ, अभी हाल फिलहाल जो है वो 28 स्टेट्स एंड 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। ओके, अब हम बात करते हैं फिजिकल डिवीजन की। Next is physical features. INDIA is marked by a diversity of physical features. INDIA में जो फिजिकल फीचर्स हैं काफ़ी डाइवर्स है, काफ़ी डिफरेंट है। जैसे कि हमारे पास माउंटेन्स भी है, प्लेटू भी है, प्लेन, कोस्ट, आइलैंड सब कुछ है। Standing as sentinel in the north, और नॉर्थ में INDIA के ऊपर की तरफ क्या है, एक सेंटिनल की तरह, एक प्रहरी की तरह, are the lofty snow capped Himalayas, बर्फ से ढके हुए ऊंचे ऊंचे हिमालयाज हैं।
Him plus Alaya means the abode of snow. Him मतलब स्नो और आलय को हिंदी में बोलते हैं घर, मतलब बर्फ का घर। The Himalayan mountain are divided into three main parallel ranges. जो हिमालय है उसको तीन मेन पैरेलल रेंजेस में डिवाइड किया गया है। नॉर्दर्न मोस्ट देखिए ऐसे है ये हिमालय कि तीन पैरेलल रेंजेस हैं। सबसे ऊपर वाली जो है नॉर्दर्न मोस्ट उसको कहा जाता है ग्रेट हिमालयाज। उसके बाद ओके, या फिर हिमाद्री भी कहते हैं, Himadri. Then the world's highest peak are located in this range. सबसे ऊपर वाली रेंज में ही जो हाईएस्ट पीक है एवरेस्ट है, वो है आपका मिडिल हिमालय, और बीच वाले जो हिमालय उनको हिमाचल कहा जाता है। साउथ ऑफ हिमाद्री, वो हिमाद्री के साउथ में है। Many popular hill stations are situated here. यहाँ पर बीच वाले इसमें बहुत सारे हिल स्टेशंस भी है। और सबसे नीचे की तरफ जो इसकी रेंजेस हैं हिमालयन की, ऐसे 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 तीन उसमें है, पैरेलल चल रही है तीनों रेंजेस। सबसे साउथ वाली को हम शिवालिक बोलते हैं। मैप में देख लेते हैं एक बार, ये देखिए सबसे ऊपर वाले हैं ग्रेट हिमालयाज आपके ये वाले, उसके बाद बीच में ये मिडिल हिमालयाज और ये सबसे लास्ट शिवालिक। ग्रेट हिमालयाज या हिमाद्री जिनको कहा जाता है, इसी में ही एक जो सबसे ऊंची चोटी है इसकी वो एवरेस्ट है। बीच वाले ये देखो इनका एक्सटेंशन कितना ज़्यादा है, यहाँ पर बहुत सारे हिल स्टेशंस हैं, और ये सबसे लास्ट वाली ये है हमारी Shivalik. Okay, popular hills, okay this we have done. The northern Indian plain, तो इतना ही बस आपको हिमालय के बारे में दिया हुआ है। अब हम बात करते हैं नॉर्दर्न इंडियन प्लेन के बारे में। ये प्लेन रीजन है हमारा, ये जो ग्रीन आपको दिखाई दे रहा है नॉर्थ साइड का, ये पूरा जो नॉर्थ इंडिया का प्लेन रीजन है, lies to south of Himalayas, वो हिमालय के साउथ में मतलब नीचे की तरफ है हिमालय से। They are generally level and flat, वो बिल्कुल लेवल है, फ्लैट है, समतल है। There are these are formed by alluvial deposits laid down by the rivers. बहुत सारे रिवर्स, अगर हम गंगा की भी बात करें, वैसे इसको गंगेटिक प्लेन प्लेन ही बोला जाता है इन्हें, क्योंकि सारी जो नदियां हैं वो हिमालय से या फिर बहुत सारे ऐसे हिल से, पहाड़ों से होके आती है, अपने साथ बहुत सारी मिट्टी लेके आती है वहाँ से और लाके उसको डिपॉजिट कर देती है इन प्लेन में, प्लेन एरिया में। और ये कौन कौन से रिवर है? Indus, Ganga, Brahmaputra and their tributaries, और उनकी जो बाकी ट्रिब्यूटरीज हैं, जो नदियाँ बीच बीच में आके छोटी मोटी इनसे मिलती है। These river plain provide fertile land for cultivation. In in rivers का जो प्लेन है, यहाँ की लैंड बहुत फर्टाइल है, बहुत उपजाऊ है, फसल बहुत अच्छी होती है यहाँ पर। This is the reason for high concentration of population in these plains. इसलिए आपने देखा होगा नॉर्दर्न प्लेन में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है इंडिया में। In the western part of India lies the great Indian desert. Western part की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ग्रेट इंडियन डेजर्ट है, थार डेजर्ट। ये देखिए, ये है, ये है great Indian desert, Thar desert. Okay, तो हिमालयाज देख लिया हमने, पहाड़ भी है, उसके बाद प्लेन एरिया भी है, डेजर्ट भी है। इतनी वैरायटी आपको किसी और कंट्री में नहीं मिलेगी।
Okay, it is dry, hot and sandy stretch of land. ये बहुत ही सूखे रहते हैं, बहुत गर्म रहते हैं और रेतीली ज़मीन है यहाँ पर। It has very little vegetation, और यहाँ पर वेजिटेशन काफ़ी कम है, वनस्पतियाँ काफ़ी कम है, पेड़ पौधे काफ़ी कम होते हैं। To the south of northern plain lies the peninsular plateaus. अगर हम बात करें, ये जो हमारा नॉर्दर्न प्लेन है, इसके इधर ये प्लेन एरिया हो गया, इसके साउथ में है हमारे पेनिनसुला के प्लेटू, जो कि ट्रायंगुलर है लगभग शेप में। ये देखिए कुछ ऐसा सा जा रहा है ना, ये दिखाई दे रहा होगा आपको। तो इसकी शेप अगर वैसे देखें आप तो ट्रायंगल जैसी लग रही है। ये जो येलो कलर से दिया हुआ है ये पूरा प्लेटू है, मतलब थोड़े हायर लैंड है, ऊपर की तरफ उठी हुई फ्लैट लैंड है। डेक्कन प्लेटू भी इसको बोलते हैं। ट्रायंगुलर है शेप में। The relief is highly uneven, इसका जो रिलीफ है बहुत उबड़ खाबड़ है, बहुत अनइवन है। This is a region with numerous hill ranges, और इसमें बहुत सारी हिल्स भी हैं एंड वैलीज, बहुत वैली भी है गहरी। Aravalli hill one of the oldest range of the world. Aravalli जो कि दुनिया की सबसे पुरानी रेंजेस में से एक है। बॉर्डर it, इसके बॉर्डर पे है on the north west side, north west side में। ये पूरा दिखाना पड़ेगा। ये देखिए, ये है आपके नॉर्थ वेस्ट साइड इसका, और ये है आपकी Aravalli hills. North west side में अरावली हिल्स हैं आपकी, जो कि हमने पहले पढ़ा भी था कि काफ़ी इरोड हो गई है, अब ये उतनी, इनकी हाइट उतनी नहीं रही क्योंकि बहुत पुरानी हो गई है। हिमालयन जैसे कि एक यंग माउंटेन है, काफ़ी ऊंचा है, वैसा ये नहीं है। Okay, Aravalli hills one of the, okay this we have done. The Vindhyas and the Satpuras are the important ranges. इसके बीच में दो और माउंटेन रेंजेस हैं, विंध्यास एंड सतपुरास। ये विंध्यास हैं और ये नीचे सतपुरा है। ये दोनों ही रेंजेस किस में आती है? प्लेटू के रीजन में आती है हमारी, यानी कि प्लेटू के बीच में कुछ माउंटेन रेंजेस भी है हमारी, थोड़ी थोड़ी छोटी मोटी हिल्स भी होती है इसमें। The rivers Narmada and Tapi flow through these ranges. In ranges में विंध्यास और सतपुरा के बीच से दो नदियां बहती है, हिमाल Narmada and Tapi. These are west flowing rivers that drain into Arabian Sea. ये दो रिवर्स इसलिए भी इंपॉर्टेंट है इनके नाम, क्योंकि दो ही ऐसी रिवर्स है जो कि वेस्ट की तरफ फ्लो होती है। बाकी जितनी भी रिवर्स हैं हमारी वो आप देखेंगे सारी की सारी रिवर्स ईस्टर्न फ्लोइंग है, क्योंकि थोड़ा सा इस तरफ आप ये लगा लीजिए ढलान ज़्यादा है तो सारी ही रिवर्स इधर जाके आपकी बे ऑफ बंगाल में गिरती है। सिर्फ दो नदियां ऐसी है हमारी जो कि वेस्टर्न फ्लोइंग है, वेस्ट की तरफ फ्लो करती है और अरेबियन सी में गिरती है, ये है नर्मदा और तापी। इनकी लोकेशन आप ज़रूर देख लें, एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो विंध्यास सॉरी विंध्यास और सतपुराज के बीच से ये दोनों जाती है, नर्मदा एंड तापी। ये दो वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर है INDIA की।
Okay, the next is okay, these are okay, we have done this. The Western Ghats या फिर Sahyadris border the plateau in the west. West में इस प्लेटू के बॉर्डर पे वेस्टर्न घाट्स हैं और ईस्ट में ईस्टर्न घाट्स हैं जो इसकी, इसको ईस्टर्न बाउंड्री देते हैं। तो ये जो है, ये देखिए, ये हमारे वेस्टर्न घाट है पूरे और ये हमारे ईस्टर्न घाट है, east coast west coast. The Eastern Ghats are un okay while the Western Ghats are mostly almost continuous. जो आपके वेस्टर्न घाट्स हैं वो लगभग कॉन्टीन्यूअस है बिल्कुल ऐसे, लेकिन ईस्टर्न घाट जो है वो टूटे हुए हैं, ब्रोकन है बीच बीच में और अनइवन भी है, ऊपर नीचे उबड़ खाबड़ भी है। The plateau is rich in mineral like coal and iron ore. और जो प्लेट्यूज हैं इसमें बहुत सारा कोयला और आयरन ओर हमें मिलता है। एक और चीज़ हमने देखी, ये जो वेस्टर्न घाट्स हैं वेस्ट की तरफ जो है बिल्कुल आपको दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल कॉन्टीन्यूअस है, लेकिन ईस्टर्न घाट्स जो देखिए यहाँ से फिर ब्रेक हो गए, फिर ऐसे आ गए, ये ईस्टर्न घाट है आपके। Next, to the west of Western Ghats, Western Ghat के वेस्ट में एंड the eastern Ghat के घाट के ईस्ट में कोस्टल प्लेन्स हैं हमारे। ये हमारा वेस्टर्न घाट है, इसके इधर ये कोस्टल एरिया है पूरा, ये ईस्टर्न घाट्स हैं, इसके इधर ये हमारा ईस्टर्न कोस्ट एरिया है। समुद्र के पास का, नदी के पास का जो एरिया होता है उसको कोस्ट कहा जाता है, क्योंकि इधर बे ऑफ बंगाल है, इसके पास का ये पूरा एरिया है, इसलिए इसको ये हमारा ईस्टर्न कोस्ट है, और ये अरेबियन सी के पास का, इसलिए ये वेस्टर्न कोस्ट है। ओके, तो इसके इधर दो और एरियाज है, कोस्टल एरियाज हमारे। The western, okay, the western coastal plain is very very narrow. West में जो कोस्टल प्लेन है वो बहुत, uh, नैरो है, बहुत पतले हैं, और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन थोड़े से ब्रॉड है। There are number of eastern flowing rivers, ये काफ़ी पतले हैं, ये देखिए बहुत कम वो है, और ये फिर भी काफ़ी कंपैरेटिवली ब्रॉडर है अगर हम ईस्टर्न कोस्ट की बात करें। काफ़ी सारी ऐसी नदियां हैं हमारी, there are, uh, numerous rivers, number of river जो कि हमारी ईस्टर्न फ्लोइंग है, और इनमें महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी ऐसी कुछ इंपॉर्टेंट नदियाँ जो कि बे ऑफ बंगाल में गिरती है। These rivers have form fertile deltas at their mouth. ये जब गिरती है उसमें समुद्र में, उससे पहले बहुत फर्टाइल डेल्टा बनाती है, जहाँ की जो मिट्टी है वो बहुत फर्टाइल है। The Sundarban delta is formed where Ganga and Brahmaputra flow into Bay of Bengal. Okay, पहले नदियों को देख लेते हैं। ये देखिए, ये है महानदी, ये है गोदावरी, काफ़ी लंबी नदी है और इसको साउथ की गंगा भी कहा जाता है। ये है कृष्णा और ये है कावेरी। ओके, ये चार सा-, साउथ की इंपॉर्टेंट नदियाँ, दो इधर बहने वाली नदियाँ और एक और सुंदरबन डेल्टा यहाँ पर देख लीजिए। जब ब्रह्मपुत्र और गंगा यहाँ पे आके दोनों मिल जाती है और जब ये इसमें गिरती है उससे पहले ये डेल्टा बनाती है जिसको हम सुंदरबन डेल्टा बोलते हैं, सुंदरबन डेल्टा।
ओके, तो ये था आपका चैप्टर। कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अभी देख लेते हैं इसमें। डू you know, क्या आप जानते हैं? नहीं, इससे पहले भी ये ओके, यहाँ से है। एलुवियल डिपॉजिट किसको बोलते हैं? जो बहुत ही फाइन सॉइल, बहुत ही बारीक मिट्टी जो रिवर लेके आती है अपने साथ और रिवर बेसिन में लाके डिपॉजिट कर देती है। ट्रिब्यूटरी हम एक छोटी रिवर को बोलते हैं जो अपना पानी बड़ी नदी में लाके जो है वो डिपॉजिट कर देती है और फिर उसी में ही मिल जाती है, उसको ट्रिब्यूटरी कहा जाता है। डू you know, क्या आप जानते हैं? The Ganga and the Brahmaputra form the world's largest delta. Ganga और ब्रह्म-, ब्रह्मपुत्र दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है। The Sundarban delta, the delta is triangular in shape. ये जो डेल्टा है ये ट्रायंगुलर है शेप में, ऐसे आती है और ऐसे फिर नदियाँ इसमें मिल जाती है। It is an area of land formed at the mouth of the river. ये वो हमारा एरिया है। डेल्टा किसको हम कहते हैं? जब रिवर सी में एंटर करती है तो उससे पहले जो उसका यहाँ एंटर मतलब गिरने से पहले, समुद्र में गिरने से पहले जो पूरा जो एरिया उसको डेल्टा कहा जाता है। Okay, next, corals are skeleton of tiny marine animals called polyps. Corals जो हैं आपके वो एक्चुअली में स्केलेटन होते हैं। कोरल एक्चुअली एक आइलैंड जैसे लगते हैं, ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ये समुद्र के बीच में थोड़े से उभरे हुए मिट्टी जैसे लगते हैं, तो छोटे-छोटे से आइलैंड्स हैं, इनको कोरल कहा जाता है। तो ये मिट्टी नहीं है, ये एक्चुअली में एक जानवर के स्केलेटन से बने हैं जिसको पॉलिप्स कहा जाता है। When the living polyps die, जब कोई पॉलिप्स मरता है, देयर स्केलेटन आर लेफ्ट, उनके स्केलेटन बच जाते हैं, हड्डियाँ बच जाती है। Other polyps grow on the top of the hard skeleton, उसके ऊपर और पॉलिप्स जो है वो उग जाते हैं, which grows higher and higher, जो ऊपर ऊपर उगते ही जाते हैं, thus forming a coral island, और इस तरीके से एक कोरल आइलैंड बन जाता है। ये देखिए, इस आदमी, आदमी इस कोरल आइलैंड के ऊपर खड़ा भी हुआ है। यहाँ पर आपको एक कोरल आइलैंड दिखाया हुआ है। Okay, and that's all students. ये एक बच्चे ने पोएम लिखी है, इसको आप रीड कर लीजिएगा। ये पिक्चर ड्रॉ की हुई है। Two group of islands also form, okay, ये थोड़ा सा, अ, उसका रह गया हमारा आइलैंड्स का। दो हमारे पास ग्रुप ऑफ आइलैंड्स भी है जो कि INDIA का ही पार्ट है। ये है लक्षद्वीप आइलैंड जो कि अरेबियन सी में है। These are coral islands located off the coast of Kerala. ये हमारे लक्षद्वीप आइलैंड जो है ये कोरल आइलैंड्स हैं, कोर से बने हुए हैं, अ, जो पॉलिप्स हैं आपके। और दूसरे अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो कि साउथ ईस्ट में है, हमारी मेनलैंड बे ऑफ बंगाल में। दिखा देते हैं आपको, ये देखिए, ये हमारे हैं दो आइलैंड्स जिसके चारों तरफ पानी हो, ऐसे ज़मीन का पार्ट। तो ये लक्षद्वीप है और ये अंडमान और निकोबार आइलैंड्स हैं। लक्षद्वीप कोरल आइलैंड है। Okay, the, uh, bay of, okay, वो अरेबियन सी में और ये बे ऑफ बंगाल में है। Do you know which group of island were affected by the tsunami in 2004? 2004 में एक सुनामी आई थी जिसमें कि अंडमान और निकोबार जो आइलैंड है ये काफ़ी अफेक्ट हुआ था। ये आप न्यूज़पेपर वगैरह से देखेंगे। सुनामी किसको कहते हैं? सुनामी एक ह्यूज सी वेव होती है जो कि जब सी फ्लोर में जो हमारा समुद्र का जो नीचे का फ्लोर है, सी बेड जो है, उसमें जब भूकंप आता है उसकी वजह से वेव्स जो है वो बहुत हायर हो जाती है, बहुत ऊंची हो जाती है और मेन लैंड को अफेक्ट करती है, उसको हम लोग सुनामी कहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए इसी के साथ ही ये चैप्टर भी आपका फिनिश होता है। होपफुली टॉपिक्स आपको सभी समझ में आ गए होंगे। Thank you so much for watching.